एक बेबीसीटर जो पैसों के लिए बच्चों के फादर के साथ होती है उसके लिए डिमांड बढ़ने लग गया तो अपना नेटवर्क बढ़ाती है इसी विजनेस में कॉम्प्लिकेशन होना स्टार्ट हो जाता है अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक कर देजएगा बीना किसी देरी के एकस्प्लिकेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन गारेक्टर जिसका नामे शर्ली या अपने कुछ क्लायन के साथ इंटिमेट होने के लिए एक रिमोट सी जगा पर आई हुई थी उसके साथ उसकी फ्रेंड्स भी है वो गहती है मेरे लाइफ में कुछ भी बुरा नहीं हुआ मेरे अब्यूजिंग भैरेंस नहीं थे मुझे सही से ट्रीट किया गया था इसका मतलब है यह सब करने का रिजन कुछ अब्यूज नहीं है अब यह सब वो क्यों करने लगके इसका पीछे का रिजन हम फ्लैश बैग में पता चलेगा फ्लैश बैग साट होता है और शेरली हमें उसके क्लास में दिखती है शेरली की दो फ्रेंड्स है एक का नाम है मलीसा दुसरी का नाम है ब्रैंडा एक्च्वल में ब्रैंडा का ब्रदर है शेरली को लाइक करता है इनके अब थोड़े दिनों में सैट आने वाली है इसका मतलब है वे कॉलेज एडमिशन के लिए बहुत ही इंपोर्टन एक्जाम इनकी टीजरी ने कहते हैं इस पर तुम्हारा फ्यूचर डिपेंड करता है इसे सिरियस लो इसके बाद शाम में शर्ली को लेने के लिए माइकल आने वाला था एक्च्वल में माइकल को एक बेटा है माइकल और उसकी वाइव कई डिनर के लिए बाहर जाने वाले थे तुने बेबी सीटर की ज़रूरत है एक्स्ट्रा पैसे कमाने के लिए शरली बेबिसिटर का काम करती है दो-तिन गंडे के लिए वो उनके बेटे पर ध्यान रखेगी माइकल आने वाला था तो शरली बहुत ही अच्छे से रेडी होती है माइकल ने आने पर उसे हाय कहा तो शरली मदर के सामने ही शर्मा की मदर के बहुत ही अजीब लगता है उसे डाटती है और माइकल के साथ भेज देती है इसके बाद माइकल और उसकी वाइव ये अपने डिनर के लिए चले गए इनका डिनर माइकल की एक ओल्ड फ्रेंड के साथ था जो अपना खुद का बिजनेस चलाता है माइकल को उसके फ्रेंड ने ओफर दिया याग कर तुम मेरे साथ काम कर सकते हो उसका फ्रेंड बहुत एंबिशियस है बहुत सारे पैसे उसे देने वाला था माइकल की वाइफ जिसका नाम है गेल इसे फ्रेंड अच्छा नहीं लगता एस अ परसन उसे बहुत इगटिया लगता है गर पर शरली इनके बेटे के साथ थी तो उसके शर्ट पर केचप पर जाता है इसे वाश करने के लिए उबेस्मेंड में गे यहाँ पर उसने देखा कि माइकल को एक होबी है वो छोटे-छोटे घर वेगरा इस तरह की चीज़े बनाता रहता है उसने यहाँ पर रेलवे ट्राइस भी बनाए हुए थे डिनर पर माइकल बहुत एक्साइड़ेड हो गया डिनर के बाद गेल से ओबात करता है कि उसे उसके फ्रेंड के साथ जॉब करना चाहिए गेल उसे कहते हैं कि तुम जहाबर भी काम कर रहे हो यह सब कुछ सही है उसे जो सिक्रूटी हा मिलती है यह सबसे जादा इंपोर्डन्ट है चलते चलते यह रेल के ट्रैक्स पर आए माइकल कहता है क्या तुमें यह ट्रैक्स याद है यही पर यह फर्स टाइम मिले थे वो गेल के साथ जाकर इसे विजिट करना चाहता था गेल अपने बेटे के लिए वरीड थी तो उसे जल्दी घर जाना था इन हस्बन वाइफ में बहुत जादा कंट्रास्ट है शरली घर पर एक एक चीज़ साफ करने लग गई थी उसे कोई भी चीज गलत अच्छी नहीं लगती वो सारी चीज़े साफ कर रही थी तब ही माइकल और वो घर पर पहुँझ गय माइकल उसे अपनी गाड़ी में घर छोड़ देता है कहता है कि तुमने खाना खाया शरली कहती कि नहीं फिर वो उसे एक डाइनर पर लेकर आया माइकल कहता है मुझे राद में नीन नहीं आती है शरली को भी नहीं आती है शरली अपने आपको explain करने के लिए कहती है यह मुझे चीज़े एक particular manner में ही अच्छी लगती है जैसे कि इस diner का table यहाँ का salt वेगेरा सब कुछ ठीक तरीके से रखा होना चाहिए माइकल इसे amuse था उसके साथ flirt कर रहा था शरली उसे उसकी wife के बारे में पूछती है कहती है तुम दोनों first time कैसे मिले थे माइकल कोई अच्छा नहीं लगता उसे अपने wife के बारे में बात नहीं करना था और फिर भी उसे story बता देता है वो कहता है एक abandran सा railway track था वही पर हम first time मिले थे रात में मैं और मेरा friend ये दोनों वहाँ party करने के लिए गए हुए थे तब ये पूरी तरीके से नशे में गेल वहाँ पर आई वही पर ये दोनों intimate हो गए थे माइकल ने उसे देखते ही पहचान लिया था कि लड़की बहुत सारा travel create करेगी और अब वह उसकी wife है वह पूरी तरीके से बदल चुकी थी माइकल शरली से पूछता है ये तुम्हारा भी boyfriend होगा तुम स्मार्ट और funny हो उसने उसे पूछा क्या तुम्हे कुछ cool देखना है इसके बाद उसे railway tracks पर लेकर आता है ये दोनों मिलकर old railway देखते है और माइकल ने शरली को kiss कर लिया गाड़ी में जब या आये तो हैं realize करते है ये सब गलत है माइकल की family है जाते वक्त उसने शरली को extra पैसे दे दिये next day पूरे दिन ये एक दुसरे के बारे में सोच रहे थे रात में शरली अपने फ्रेंज के साथ एक cafe में hangout करने के लिए आई यही पर वो माइकल को फिर से देखती है माइकल अपने बच्चों के साथ यहाँ आया हुआ था गेल ने शरली को देखा उसके पास आकर बात करती है कहती है मुझे फिर से तुमारी ज़रूरत पड़ेगी बेबी सीटिंग के लिए एक डे इन्होंने फिक्स किया इस डे पर डारेक्टली माइकल और शरली यह दोनों इंटिमेट हो गए इंटिमेट होने के बार कार में स्प्रीं का एर आ रहा था इन्हें बहुत अच्छा लगा जाते जाते माइकल शरली को टू हंडे डॉलर्स दे देता है कहता है क्या यह ठीक है शरली उसे बहुत लाइक करती थी और माइकल ने उसे इस तरीके से पैसे दे दिये उसे अजीब लगता है वो अपसेट हो गी पर ये पैसे लेकर चली जाती है अगली दिन शरली का स्कूल में जादा कॉंसेंट्रेशन नहीं था उसकी फ्रेंड उसे बुछती है क्या बेबी सीटिंग करना इतना इंपोर्टेंट है तुम्हें कितने पैसे मिले थे उसने कहा कि 200 डॉलर्स उसकी फ्रे है हमारा पूरा फ्यूचर है और यह सब करने का रीजन क्या है चरली कहती है यह सब इक गल्ती थी यह फिर आजकल कर रहा था, यह सब जीजे उसने अपने फ्रेंड से कही, फ्रेंड को यह बहुत ही गलत लगता है, वो गहता है क्या तुम्हारी लाइफ में कुछ प्रॉलम चल रहे है, माइकल कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं, प्लीज किसी को भी इस बारे में बताना मत, अब और माइकल का फ्रेंड, यह दोनों फिर इंटिमेट हो जाते हैं, यह सब करकर जब मलीसा शेरली को मिलने के लिए आए, तो शेरली कहती है, यह सारी चीजे मैंने सेट अप की थी, तुम मुझे इसके लिए 20% देश अबती हो, मलीसा को भी यह बार ठीक लगी, इसके बाद यह सब करना इनका स्टार्ट हो गया था, निनके कस्टमर और भी बढ़ने लग गए, एक दिन इन्हें तीन लोगों की जरुवत थी, शेरली और मलीसा यह दो ही थे, तो उन्हें और एक बेबी सेटर की जरुवत पड़ेगी, यह आइडिया मलीसा ने उसे दिया, मलीसा शे बाहर, ब्रैंडा का ब्रदर, जो शेरली को लाइक करता है, उसके पास आया, उसे किस करता है, और कहता है, थर्ड में किस बहुत अच्छी लगती है, और फिर इसके बाद हो चला गया, शेरली जब घर पर आई, तो माइकल उसकी खिड़की में वेट कर रहा था, यह दोनों कुछ है, शरली कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं, बेड के नीचे माइकल को शरली के पैसे मिल गए, विसे पता चल गया कि वो और भी बिजनेस करती है, उसे इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं था, शरली की फ्रेंड ब्रैंडा यह फर्स टाइम बेबिसिटिं कि लेगे, उसे शरली ने बताया नहीं था, कि उसे इंटिमेट होना पड़ेगा, जैसे वो बेबिसिट कर रही थी, उसके फादर ब्रैंडा को चंगल में लेकर आते है, किस करने के लिए उसके पास आये, ब्रैंडा के तीक तुम यह क्या कर रहे हो, वो बहुत ही डर गया, उसे लग ही रहा था, यह कुछ न कुछ तो गड़वड होगी, वो उसे कहता है, तुम बहुत ब्यूटिफुल हो, घर जाकर अपना एक फोटो लेना, हमेशा इसी तरह के से परफेक्ट रहना, अगर तुम चाहो, तो हम दोनों सिर्फ बात कर सकते हैं, कुछ भी करने की परसन आया, इसके बात यह दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते हैं, शरली के वी आज कल कुछ दूसरे क्लाइंट्स थे, तो माइकल को इगनोर करती है, शरली जब घर पर आई, तो उसकी फ्रेंड प्रेंडा उसका वेट कर रही थी, वो कहती है, मुझे लगा ही था, कुछ बढ़ने लग गया था, शरली के फ्रेंड मलीसा अपनी फ्यूचर के लिए एक अच्छे कॉलेज में अपलाई करती है, बिजनेस बढ़ने पर शरली ने अपना एक कार्ड भी बना लिया था, एक दिन जब माइकल अपने बॉस के साथ डिनर करा था, उसका बॉस कहता है, ल शरली से मिलता है, कहता है, किसी ना किसी को तो पता चल जाएगा, शरली फ्यूचर के बारे में ज़्यादा को सोचना नहीं चाहती है, उससे कहता है, तुम्हें सब कर क्यो रही हो, मुझे लगा था, यह सिर्फ हमारे बीच में है, शरली उस पर गुसा आओके, क्योंकि उस अपनी सिस्टर के पास ज़्यादा कुछ भी पैसे नहीं, तु उसे भी इस काम के बारे में बता देती है, आज अपनी जगावर उसने अपनी सिस्टर नादीन को भीज दिया, नेक्स डेज सारी फ्रेंड्स मिली, शरली ब्राइना से उसका कट मांग रही थी, तब यह कहती है, कल मेरी सिस्टर गई थी, शरली ने नादीन से बात की, नादीन कहती है, सब कुछ काम मैंने किया, तो तुमें कट क्यों, शरली ने कहा कि इसी दरीके से बिजनेस चलता है, नादीन देना नहीं चाती थी, पर फिर भी उसे पैसे देने परते हैं, इसके बाद थोड़े इसके दिनों में एक-एक करकर शरली की क्लाइन कम होने लग गए, उसने फिगर आउट किया, कि नादीन ने और कुछ इसकी फ्रेंड्स हो लेकर ये बिजनेस करना स्टार्ट कर दिया है, इसके बारे में वो ब्रैंडा से बात करती है, कहती है, उसकी सब चीज़े चेक करो, तुम्हें कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा, ब्रैंडा ने उसे कहा कि मैंने सब कुछ चेक किया, मुझे कुछ भी नहीं मिला, ब्रैंडा सही से जूट भोल नहीं पाती, वो भी अपनी सिस्टर को सपोर्ट कर रही थी, शरली बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, वो अगर एक ही लॉकर को तोड़ा, तो सस्पिशियस लगेगा, तो सारी स्कूल को तोड़ने लगते हैं, माइकल कोई बात पहले गलत लगी थी, पस सब कुछ तोड़ना फोरना वो भी एंज़ॉय करता है, वो जब रात में वापस आया, तो गेल उसके लिए बहुत ही वरीड करना, शेरली की सारी तोड़फोर करने के बाद, नादिन और उसकी फ्रेंड्स धर गई थी, शेरली उनसे गहती है, अगर मेरे बैक के पेचे, फिर से कुछ भी चीज़ की, तो बहुत बुरा होगा, शेरली को धमकी देता हुआ देखकर, मलिशा गहती है, तो यह वैकेशन करते है, शेरली और उसके फ्रेंड्स के साथ ही इंटिमेट हो रहे थे, माइकल के फ्रेंड ने उससे कुछ ड्रग्स दिया, वो गहता है, इन सब लड़कियों में से, ब्रैंडा सबसे ज़्यादा स्पेशल है, वो यह सब करती क्यों है, उसे इसके बार में पता ही नहीं, यहाँ पर शेरली किसी और के साथ इंटिमेट हो रही थी, पर माइकल उसके पास आया, तो उसके पास आजाती है, सारे मेलकर ड्रग्स लेते हैं, इस ड्रग्स की वज़े से, ब्रैंडा को बहुत ही अजीव लग रहा था, उसकी तवियत खराब हो गई, ऐसी हालत में एक आ ब्रैंडा को इस तरीके से जाने नहीं दे सकती है, वो सब को बता देगी, शेरली कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, शेरली इस बात को जादा सीरेसली लेती नहीं, रात में मलीशा फिर से उसे मिलने के लिए आए, वो गहती है कि मेरा कॉलिज में एड्मिशन हो चुका है अगर हम जो भी सब करते हैं, किसी को भी इसके बार में पता चला, तुसे एड्मिशन नहीं मिलेगा, रात में मलीशा ने ब्रैंडा के ब्रदर को मारने के लिए भेजा, उसे बहात मारते हैं, और कहते हैं, तुम्हारी सिस्टर को अपना मूप बन करने के लिए को, इसा कहती है मुझे जो ठीक लगा वो मैंने कर डाला है आज कर माइकल का अपने काम पर जादा कॉंसेंट्रेशन नहीं था उसे एक इंपॉर्डंट अकाउंट से निकाल दिया जाता है इससे उसी सैलरी भी कम हो जाती है यह बाद जब उसने गेल सी की तो इस पर बहुत गुस माइकल उसे समझाने के लिए जाता है कहता है कभी कभी लोग आपको बहुती बैडली ट्रीट करते है उसने फिर रियलाइस किया कि उसका बहुत बहुती घटिया है अच्छा हुआ कि उसका जॉब चला गया अब वो अपने फ्रेंड के पास जाकर उसके साथ बिजनेस आज रात हो खुश था तो शेरली के साथ फिर से ट्रेंड ट्रैक पर आता है उस रात उनकी ट्रीपर जो भी हुआ इसके लिए सौरी कहता है माइकल शेरली को बहुती लाइक करता है कहता है हम दोनों को यहां से चले जाना चाहिए शेरली कहती कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत कोलो हम दोनों बहुत गटिया लोग है हम दोनों के लिए कोई भी हैपी एंडिंग नहीं माइकल चाहता था कि दोनों हमेशा एक साथ रहे उसे पूरी तरीके से अपने लिए चाहिए शेरली ने गा तुम्हारे बास फर्स टाइम चांस था पर तुमने मुझे पेग कर दिय और वो कभी भी माइकल के साथ नहीं रहना चाहती है रात में शरली ने ब्रैंडा को सौरी कहने के लिए कॉल किया उसका प्रदर ये कॉल उठाता है वो कहता है ये ब्रैंडा ज़रा बीजी है तो इसके बाद शरली नादिन से बात करना चाहती थी वो कहता है नादिन बेब अब करकर यह ब्रैंडा की जगा पर आ जाते हैं उसे गाड़ी से निकाल कर बहुत मारते हैं एक ब्रीज से उसे उल्टा लटका रहे थे उसे धमकी दे रहे थे यह फिर से कभी होना नहीं जाई है नादीन को धंका देवक्ग वो नीचे गिरने वाली थी पर इनकी क्लायन ने वो बहुत रुई उसने आज तक जो भी किया इन सब चीजों का उसे पश्टावा आया वहती है इन सब बातों के लिए मुझे कोई भी फर्गिव नहीं कर सकता जो भी गलतिया उसने की इन गलतियों के साथ ही उसे अपनी जिन्दगी गुजारने पड़ेगी उसके लाइफ किसी और के रिलेशन्शिप के साथ खेल रही थी तब तक तो सब कुछ ठीक था पर जब उसने अपने फादर को देखा तो किसी को वो कितना हर्ट कर सकती है यह उसने रियलाइस किया इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इ कराता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं